दोस्तों, डेली जॉब अपडेट से रिलेटेड रेगुलर वीडियो पाने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड हो तो सीधा नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं डेली जॉब अपडेट से रिलेटेड एक ऐसा नोटिफिकेशन जिसको पूरा देखने के बाद आप फॉर्म को आसानी से भर पाएंगे और आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो।
दोस्तों, मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग में राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा के लिए आवेदन आई हुई है। वन विभाग में भर्ती आई हुई है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इस तरह की भर्ती आई हुई है जो कल ही आई हुई है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं किस तरह की वैकेंसी आई हुई है, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं forest ranger और असिस्टेंट कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं वन सेवा के लिए आ, आवेदन की अंतिम तिथि कब तक है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं क्या आवेदन की अंतिम तिथि दिया गया, तो दस दो दो हज़ार इक्कीस। और यहाँ पे जो स्टार्टिंग डेट है, एक आ, जो परीक्षा की तिथि है ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस, यानी ग्यारह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को इसका परीक्षा होगी। और आवेदन आ, आवेदन भर फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस। अब हम लोग इसमें देखते हैं कि क्या महत्वपूर्ण निर्देश दिया गया है, क्या क्या जरूरी नोटिफिकेशन है इसमें, उसको पढ़ के देखना जरूरी है हम लोगों को। तो यहाँ पे शुरू में लिखा गया है कि राज्य वन सेवा परीक्षा के लिए आवेदन कर रहे उम्मीदवार कृपया यह नोट करें कि राज्य वन सेवा लिखित एवं साक्षात्कार परीक्षा के चरण में शामिल होने वाले उन्हें राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 में सम्मिलित होना जरूरी है, अनिवार्य है। मतलब कि यहाँ पे जो भी परीक्षा होगा आपका आ, दो चरण में परीक्षा होगा, एक प्रीलिम्स होगा और उसके बाद मेंस होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो यहाँ पे जो प्रीलिम्स परीक्षा है उसको पास होना अनिवार्य होगा। तो यहाँ पे सीधी सी जो राज्य सेवा के अंदर आ, अंदर पे होगा, यहाँ पे लिखा गया राज्य वन सेवा, तो उन्हें राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा में 2020 में सम्मिलित होना, तो उसमें उसको एग्जाम देंगे तभी आप आगे जा पाएंगे। तो ये साफ साफ कहा गया, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देखिए आवेदन ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो जाएगा, यानी ग्यारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से दोपहर बारह बजे से इसका आवेदन आप स्टार्ट कर सकते हैं। आ, इसका वेबसाइट दिया गया है W W W dot M M double P S C dot N I C dot in पर आप जाके देख सकते हैं, या फिर एक और वेबसाइट दिया गया है W W W dot M P online dot G O V dot in, या फिर एक और वेबसाइट दिया गया W W W dot M P dot M P M double P S C dot com पे जाके आप भर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और जो करेक्शन वाला है पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस से करेक्शन वाला स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आगे हम लोग चलते हैं जल्दी से।
यहाँ पे जो वैकेंसी दिया गया है सहायक वन रक्षक के लिए कुल पद छः है। इसमें जो अनारक्षित के लिए तीन, अनुसूचित जनजाति के लिए एक और अनुसूचित जनजाति के लिए एक और अत्यंत पिछड़ा के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए जीरो और वन क्षेत्रफल के लिए 105, अनारक्षित के लिए 47 जो जनरल कैटेगरी और अनु अनुजाति के लिए जो अनुसूचित जनजाति होता है उसके लिए ग्यारह, अनुसूचित जनजाति के लिए छः और अत्यंत पिछड़ा के लिए इकतीस और ईडब्ल्यूएस के लिए दस सीटें। तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट यहाँ पे मध्य प्रदेश के लिए वैकेंसी आए इसमें हर स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो भी स्टेट के अदर स्टेट के लोग अप्लाई करेंगे तो उसको जनरल कैटेगरी में भरना पड़ेगा। और जब मध्य प्रदेश के लोग हैं जो अपनी कैटेगरी में भर सकते हैं, अगर वो S T, S C, O B C या ई डब्ल्यू एस में है तो मध्य प्रदेश के लोग को ही आरक्षण मिलेगा और अदर स्टेट के लोग जनरल कैटेगरी में भर सकते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल साफ कर दिया गया है। आगे हम लोग चलते हैं तो यहाँ पे देखिए इसका मध्य प्रदेश आपका जो भी अस्थाई जो है पर आ, इसमें जो परमानेंट है, ठीक है, अस्थाई नहीं है परमानेंट है। और यहाँ पे परमानेंट पोस्ट है और यहाँ छप्पन हज़ार से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ यहाँ आपको वेतन मिल सकता है, ठीक है। और यहाँ पे जो एजुकेशन चाहिए तो यहाँ पे आपको साफ साफ लिखा गया है, पढ़ चुका हूँ मैं पहले से। तो इसमें आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, साइंस विषय में ग्रेजुएशन होना चाहिए या फिर इंजीनियरिंग में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, स्नातक होना चाहिए या उसके बराबर होना चाहिए। सीधी बात है, आपको ग्रेजुएशन डिग्री मांगा गया है, साइंस या इंजीनियरिंग में होना चाहिए। यहाँ बहुत सारी चीज़ें मेंशन किया गया है, जो भी आप सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं यहाँ पे सारा मैकेनिकल हो गया या पर्यावरण साइंस हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे ट्रेनिंग जो दिया जाएगा आपको, इसके दो वर्ष का ट्रेनिंग आपको प्राप्त करना है और उसमें पास होना भी आपको जरूरी है, जो आपको वन महाविद्यालय देहरादून में होगा या शासन द्वारा निर्धारित दूसरे वन विभाग में होगा, ठीक है, वन महाविद्यालय में होगा। तो ये मैं देहरादून में भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। अब दूसरा जो पद है वन क्षेत्रफल का, इसमें छत्तीस हज़ार दो सौ से एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ वेतन दिया जाएगा। तो यहाँ पे द्वितीय श्रेणी में आता है, इसमें भी आपको दिया जाएगा। देखिए शैक्षणिक यहाँ पे मांगा गया उम्मीदवार भारत में मान्यता प्राप्त विज्ञान यांत्रिकी कृषि वानिकी स्नातक होना जरूरी है, यानी मैकेनिकल हो गया, साइंस हो गया, इस सब में स्नातक और कंप्यूटर साइंस ये सब दिया गया है। तो इसको पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। कम से कम ग्रेजुएशन होना आपका जरूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ट्रेनिंग जो होगा इसका डेढ़ साल का होगा और भी किसी भी विश्वविद्यालय में होगा आपका, तो वो टेंशन नहीं लेना है यहाँ पे। अब आगे हम लोग चलते हैं कि और उसके अलावा शारीरिक मापदंड में क्या क्या आपको देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका प्रारंभिक परीक्षा प्रीलिम्स होगा, फिर मेंस होगा, फिर इंटरव्यू होगा, अब उसके बाद शारीरिक मापदंड भी होगा। तो यहाँ पे देखिए ऊंचाई पुरुष के लिए एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर चाहिए, महिला के लिए 150 सेंटीमीटर।
ये जो है समान अनुसूचित जन जाति, अनारक्षित और अनपिछड़ा वर्ग के लिए बोला गया, यानी यहाँ पे आ, आ, यहाँ पे जो अनारक्षित समान जनरल कैटेगरी और ओबीसी है और एससी के लिए जो एसटी के लिए है एक सौ तिरसठ और यहाँ अनुसूचित जनजाति जो एसटी जो है उसके लिए 152 सेंटीमीटर पुरुष के लिए, महिला के लिए 145 सेंटीमीटर चाहिए। और सीने का जो माप होगा वो 79 पुरुष के लिए मांगा गया है और यहाँ महिला के लिए 74 मांगा गया है। और यहाँ पे जो भी मांगा गया है आप फैला कर जो भी मांगा गया है पाँच सेंटीमीटर फैला के होना चाहिए, यानी फैला के पुरुष का 84 होना चाहिए और महिला का 79। और पैदल हाँ, चलने की क्षमता पुरुष के लिए कम से कम 25 किलोमीटर पैदल चलना पड़ेगा और महिला के लिए 14 किलोमीटर सहायक वन संरक्षण में और वन पाल में 16 किलोमीटर चलना पड़ा। ये चार घंटे में आपको पूरा करना, आगे पढ़ के दिखाऊंगा। यहाँ पे चार घंटे में पैदल चल के 25 किलोमीटर पुरुष को और चार घंटे में महिला को 14 और 16 किलोमीटर तय करना पड़ेगा, ठीक है। और ये चिकित्सा मंडल द्वारा किया जाएगा, जो मापदंड वगैरह है, जो नाप वगैरह होगा, दृष्टि दोष है कि नहीं, आँख का जांच जो है चिकित्सा मंडल द्वारा होगा और ये शासन द्वारा होगा, ठीक है, मापदंड, ठीक है। आगे चलते हैं और आपको आरक्षण दिया जाएगा अगर जो मध्यप्रदेश के मूल निवासी है उसके लिए। आगे हम लोग चलते हैं एज लिमिट। एज लिमिट यहाँ पे 21 वर्ष होना चाहिए न्यूनतम और अधिकतम 40 वर्ष सहायक वन संरक्षण के लिए, और वनपाल के लिए 21 वर्ष आ, होना चाहिए न्यूनतम और 33 वर्ष से कम होना चाहिए और 21 वर्ष से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। आप यहाँ पे आगे देखते हैं तो ये सारे आप पॉज करके देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें। हाँ, प्रारंभिक पर, प्रारंभिक परीक्षा जो प्रीलिम्स होगा उसमें आपको कम से कम बहुवैकल्पिक प्रश्न दिए जाएंगे, यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्न होगा। इसमें आपका दिया गया है चालीस प्रतिशत अनुसूचित जनजाति के लिए लाना होगा, पिछड़ा अन पिछड़ा वर्ग हेतु तीस परसेंट लाना आवश्यक है, यहाँ पे सीधा सीधे लिखा गया है। तो हालांकि आप यहाँ पे परसेंटेज पे नहीं जाइए कट ऑफ, यहाँ पे आपको डायरेक्ट लाना है, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आगे यहाँ नेगेटिव मार्किंग, यहाँ बहुत बड़ी अपडेट आ रहा है कि नेगेटिव मार्किंग मार्केटिंग नहीं होगी, हाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, सॉरी, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो यहाँ पे आपको जो शुल्क लगेगा सौ रुपया लगेगा और अतिरिक्त शुल्क चालीस रुपया लगेगा और एक ही आवेदन आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। पहला एग्जाम प्रीलिम्स का होगा, उसको देना काफ़ी ज़रूरी है। और यहाँ पे जो भी सिलेक्शन जो होगा यहाँ पे आपको पंद्रह गुना लोगों को बुलाया जाएगा। अब उसके बाद जो है आपको जो भी मापदंड वगैरह होगा आगे की प्रक्रिया पूरी कर दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया, देखिए पंद्रह गुना तय तथा समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, इस तरह से लिखा गया है।
आगे यहाँ पे हम लोग देखते हैं, ये दस दिन पहले आपको परीक्षा शहर की जानकारी दे दिया जाएगा। और परीक्षा प्रवेश पत्र दिनांक छः चार दो हज़ार ग्यारह से दस चार दो हज़ार इक्कीस के बीच आ जाएगा, तो यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आगे हम लोग चलते हैं। कोविड नाइन्टीन के संदर्भ में अभी अभ्यर्थियों द्वारा केंद्र तथा राज्य शासन द्वारा समय समय पर जारी दिशा निर्देशों का पालन किया जाना होगा। ये तो ज़्यादा ज़रूरी है, मास्क लगा के जाना ही पड़ेगा और एडमिट कार्ड और आपका ओरिजिनल आईडी लेके जाना पड़ेगा, जो भी आधार कार्ड है, ठीक है, दो लेके जाना पड़ेगा, काहे कि आजकल दो देखा जाता है, वोटर आईडी, आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी दो लेके जाएंगे पहचान पत्र के तौर पे, ठीक है। और यहाँ पे जो भूतपूर्व सैनिक हैं उन लोगों को छूट दिया जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। तो ये था मध्यप्रदेश में जो वन विभाग में जो वैकेंसी आई हुई है उसके लिए उसके लिए जो आवेदन था। और यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा शुल्क मध्यप्रदेश के मूल निवासी के लिए अढ़ाई सौ रुपया लगेगा, चाहे कोई भी जात का हो, ठीक है। और यहाँ से सभी मध्यप्रदेश के बाहर के निवासी को पाँच सौ रुपया लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ तौर पे लिखा गया, वहाँ पे कुछ और लिखा गया होगा, लेकिन यहाँ पे साफ साफ लिखा गया। तो इसको अगर भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं। तो शुरुआती डेट बता दिया था, ग्यारह तारीख था, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ग्यारह तारीख से स्टार्ट था, ग्यारह जनवरी से, कहाँ पे लिखा हुआ था यहाँ पे देखिए। तो और अंतिम डेट है दस फरवरी, तो इसको जल्दी से भर देना है ताकि लास्ट में सर्वर डाउन ना हो जाए। तो इस तरह के अगर डेली अपडेट चाह, चाहते हैं जॉब से रिलेटेड तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नया वीडियो अपलोड हो तो सीधा नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए।